तो वेलकम गाइज, अपडेट के बाद एक प्रॉब्लम बार बार दिखाई दे रहा है। आप जब भी गेम ओपन कर रहे हो आपका गेम ओपन नहीं होता है, यहाँ पे लोडिंग लेता है और यहाँ पे डाउनलोडिंग फेल रिट्राई ये वाला एरर बार बार दिखाई दे रहा है। तो गाइज इस तरह का अगर प्रॉब्लम आपके साथ भी हो रहा है तो गाइज बिल्कुल भी मत घबराओ, इस वीडियो को पूरा वॉच करो। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपका ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉर्ट आउट हो जाएगा। देखो गाइज इस तरह का अगर आपको प्रॉब्लम हो रहा है मतलब कि आपका गेम को प्रॉपर नेटवर्क नहीं मिल रहा है, जिसके कारण से जो है इस तरह का एरर देखने को मिलता है।
अरे विषय भाई ये क्या मतलब है? मेरे डिवाइस में सारा चीज जो है अच्छा से चल रहा है, यूट्यूब भी अच्छा से चल रहा है, लेकिन गेम क्यों नहीं ओपन हो रहा है?
अरे अरे मैं वही तो बता रहा हूँ, सुनो अच्छा से। देखो गाइस इसका दो कारण है, एक तो आपका डिवाइस का जो नेटवर्क सेटिंग है वो अच्छा से किया हुआ नहीं है, या फिर गेम का सर्वर डाउन है। देखो गाइस मैं कुछ सेटिंग बता रहा हूँ, इसको गौर से देखना, और वीडियो का लास्ट में मैं बताऊंगा कि अगर गेम में सर्वर डाउन है तो आपको क्या करना चाहिए, इसका क्या उपाय है। सबसे पहले तो अपने डिवाइस को जो है फ्लाइट मोड करना है और उसके बाद फिर से फ्लाइट मोड को हटा देना है, फिर अपने डाटा को जो है कनेक्ट कर लेना है। मेरा वाईफाई है तो मैंने वाईफाई कनेक्ट कर लिया, और फिर अपने गेम को ओपन करके देख लेना। फिर भी ये प्रॉब्लम आता है तो आपको नेक्स्ट सेटिंग करना है। आपके डिवाइस में डाटा रेस्ट्रिक्टेड मोड होगा, सभी मोबाइल में सेटिंग में मिल जाता है, लेकिन रेडमी में आजकल उसको अलग कर दिया है। रेडमी में ये सिक्योरिटी का एक आइकॉन होगा, इसको आपको क्लिक कर लेना है और इसे ओपन होने देना है। ओपन होगा तो डाटा यूजेज को आपको क्लिक कर लेना है। फिर यहाँ पे आपको रेस्ट्रिक्टेड डाटा यूजेज ये मिल जाएगा। मैं यहाँ पे वाईफाई क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पे Free Fire Max को भी क्लिक कर लेता हूँ। अगर आप मोबाइल डाटा यूज करते हो तो मोबाइल डाटा सेलेक्ट कर लेना, और ये जो सेटिंग है इनको सबको एक एक बार बंद कर लेना, फिर से ओपन कर देना। किसी किसी का तो ये सेटिंग बंद होगा तो इसको एनेबल कर देना है। फिर अपने डिवाइस को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना। फिर इतना करने के बाद अपने गेम को ओपन कर लेना, आपका गेम यहाँ पे लोडिंग लेगा। फिर जैसे ही लोडिंग कंप्लीट हो जाएगा आपका गेम यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ गेम का सर्वर डाउन है तो आप कैसे ओपन कर सकते हो। आपको इस तरह का प्रॉब्लम कुछ ज्यादा ही हो रहा है तो आपको समझ जाना चाहिए कि सर्वर में प्रॉब्लम है। ऐसे में आपको जब भी गेम को बंद करना रहेगा तब आप क्लियर कैच कर देना, और आपको यहाँ पे सेंड रिपोर्ट पे भी आपको रिपोर्ट कर देना है। ऐसे में क्या होगा कि आप जब भी गेम को ओपन करोगे तब आपको ये प्रॉब्लम झेलने को नहीं मिलेगा। तो होप करता हूँ गाइस आपको सारा कुछ समझ में आ गया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर से कर देना, और वीडियो में नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर देना। मैं मिलता हूँ ऐसे ही नेक्स्ट हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।